जम्मु कश्मीर में वरिष्ट पत्रकार सुजाद बुखारी की हत्या के मामले में चार आरूपियों को फिलहाल पकड़ लिया गया है आपको बता दें कि इस हत्या की साजिश पाकस्तान से रची गई थी क्योंकि इन चार लोगों में एक लशकर का आतंकी भी है जम्मु कश्मीर में मशुहूर पत्रकार सुजाद बुखारी की हत्या करने के मामले में तीन संदिक्तों की पहचान हो गई है हलाकि जांच में पता चला है कि सुजाद की हत्या कान की साजिश पाकस्तान में रची गई थी साजिश रचने वाले आतंकी की भी पहचान हो चुकी है इस बीच पूलिस ने खुलासा किया है कि सुजात की हत्या करने वाले एक आतंगवादी द्वारा इस हत्यकान को अंजाम देने की अपनी शेखी बगारना उसे महंगा पढ़ा जिसके चलते तीन और संदिग्दों की पहचान हो पाई है पकड़े गए इस आतंगवादी ने बताया कि सुजात की हत्या में शामिल लशकर के ही एक अन्य आतंगवादी आजाद एहमद मलिक ने उसे बताया था कि कैसे उसने सुजात की हत्या की थी पोलिस ने चारो संदिग्दों की तस्वीर जारी कर दी है जानकारी के मुताबित 48 वर्षी सज्जाद पाकस्तान में प्रसिक्षित आतंकी है जो पिछले 5 सालों से सीमा पार कर पाकस्तान की ओर चला गया था पाकिस्तान में जाकर लशकर में शामिल होकर वो वहां काम कर रहा था सज्जात नाम केस आतंगवादी को मूलता कश्मीर का बताय जा रहा है